भारी उतार चढ़ाव भरे कारोबार के बीच भारतीय शेयर बाजार गुरुवार को लगातार पांचवें दिन तेजी के साथ बंद हुए। सेंसेक्स 809 अंक उछलकर बंद हुआ, वहीं निफ्टी बढ़कर 24,700 के पार पहुंच गया। इस शानदार तेजी के चलते निवेशकों की संपत्ति आज 2.5 लाख करोड़ रुपए बढ़ गई। बाजार की निगाहें अब कल 6 दिसंबर को आने वाली RBI की मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी की बैठक के नतीजों पर टिकी हुई है। कई एनालिस्ट ने सीआरआर यानी कैश रिजर्व में कटौती की उम्मीद जताई है। इस उम्मीद के चलते आज आईटी और बैंकिंग शेयरों में शानदार तेजी आई है। हालांकि रियलिटी शेयरों में बिकवाली का कुछ दबाव देखा गया। वहीं ब्रॉडर मार्केट में भी बीएसई मिड कैप इंडेक्स शून्य दशमलव दो सात फीसदी और स्मॉल कैप इंडेक्स शून्य दशमलव एक छह फीसदी की तेजी के साथ बंद हुए। कारोबार के अंत में BSE Sensex आठ सौ नौ दशमलव पाँच तीन अंक या एक फीसदी की बढ़त के साथ इक्यासी हजार सात सौ पैंसठ दशमलव आठ छह के स्तर पर बंद हुआ। वहीं एनएसई का पचास शेयरों वाला इंडेक्स निफ्टी दो सौ चालीस दशमलव नौ पाँच अंक या शून्य दशमलव नौ आठ फीसदी की तेजी के साथ चौबीस हजार सात सौ आठ दशमलव चार जीरो के स्तर पर बंद हुआ। बीएसई में लिस्टेड कंपनियों का कुल मार्केट कैपिटलाइजेशन आज पांच दिसंबर को बढ़कर चार सौ अट्ठावन दशमलव दो एक लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया, जो इसके पिछले कारोबारी दिन यानी बुधवार चार दिसंबर को चार सौ पचपन दशमलव छह छह लाख करोड़ रुपए पर था। इस तरह बीएसई में लिस्टेड कंपनियों का मार्केट कैप आज करीब दो दशमलव पांच पांच लाख करोड़ रुपए बढ़ा है, या दूसरे शब्दों में कहें तो निवेशकों की संपत्ति में करीब दो दशमलव पांच पांच लाख करोड़ रुपए का इजाफा हुआ है। BSE Sensex के तीस में से सत्ताईस शेयर हरे निशान में यानी बढ़त के साथ बंद हुए। इसमें टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के शेयरों में दो दशमलव तीन नौ फीसदी की सबसे अधिक तेजी रही। इसके बाद इन्फोसिस, टाइटन, भारतीय एयरटेल और बजाज फाइनेंस के शेयर एक दशमलव छह आठ फीसदी से लेकर दो दशमलव तीन तीन फीसदी की तेजी के साथ बंद हुए। वहीं सेंसेक्स के बाकी तीन शेयर आज गिरावट के साथ बंद हुए। इसमें एनटीपीसी का शेयर जीरो दशमलव आठ दो फीसदी की गिरावट के साथ टॉप लूजर्स रहा। वहीं एशियन पेंट्स, इंडसइंड बैंक के शेयर क्रमांक जीरो दशमलव तीन जीरो फीसदी और शून्य दशमलव एक जीरो फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुए। छह दिसंबर को कैसी रह सकती है बाजार की चाल? जियोजीत फाइनेंशियल सर्विसेज के बी के विजय कुमार का कहना है कि बाजार में दिन के निचले स्तर से तेज रिकवरी आई और ये मजबूत बढ़त के साथ बंद हुआ। RBI द्वारा नरम मौद्रिक नीति की उम्मीद में पिछले कुछ दिनों से एफआईआई भारत में फिर से खरीदारी कर रहे हैं। इसमें मार्केट सेंटीमेंट में सुधार हुआ है। इसके अलावा महंगाई में बढ़त के बावजूद नवंबर सर्विसेज पीएमआई डेटा में मजबूती कारोबारी गतिविधियों में स्थिरता का संकेत है। इससे भी बाजार को बूस्ट मिला है। प्रोग्रेसिव शेयर्स के निदेशक आदित्य गग्गर का कहना है कि आज के कारोबार में भारी उतार चढ़ाव देखने को मिला। दोनों तरफ हजार अंकों की उतार चढ़ाव के बाद इंडेक्स ने दो सौ चालीस दशमलव दो पांच अंकों की बढ़त के साथ चौबीस हजार सात सौ आठ दशमलव चार जीरो पर कारोबार बंद किया। आईटी सेक्टर में सबसे ज्यादा बढ़त रही, उसके बाद ऑटो का नंबर रहा, जबकि दूसरी तरफ रियलिटी और पीएसयू बैंक शेयरों की पिटाई हुई। मिड और स्मॉल कैप शेयरों ने खराब प्रदर्शन किया क्योंकि इंडेक्स आधारित शेयरों में ही बड़ी हलचल देखने को मिली। एक मजबूत कैंडल बना है, लेकिन ये कैंडल औसत से ऊपर और लोअर शेडो के साथ बना हुआ है, जो बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी को दर्शाता है। ऐसा लगता है कि बाजार ने कल के एमपीसी के फैसले के असर को पहले ही पचा लिया है। बाजार में तेजी जारी रहने की संभावना है, लेकिन पिछले चार दिनों की मजबूत तेजी को देखते हुए मामूली करेक्शन की संभावना से भी इंकार नहीं किया जा सकता। निफ्टी अब पच्चीस हजार के साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस की ओर बढ़ रहा है, वहीं नीचे की तरफ सपोर्ट चौबीस हजार पाँच सौ पचास की ओर शिफ्ट हो गया है।